नमस्कार आदाब शत्सरियाकाल स्वागत है आप सबका यहाँ पर हमने लिखा है एक क्वेश्चन संपूर्न रिवीजन अ टॉपिक कौन सा है? यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस वो भी सिक्वेंस ओफ फांक्शन का क्या ये संभव है? मैं कहना चाहूंगा कि इस चैनल पर हमने पहले ही इस टॉपिक को डिटेल में डिसकस कर दिया है लेकिन कुछ बहुत अच्छे अच्छे सिक्वेंस ओफ फांक्शन इस इस क्वेश्चन में हमने डाले हैं जिसके पॉइंट वाइस कंवर्जेंस के बारे में जिक्र करेंगे जिसके यूनिफॉर्म कंवर्जेंस के बारे में हम जिक्र करेंगे और यूनिफॉर्म कंवर्जेंस की जब बात तो होती है तो एक तो वो थोड़ा सा सब्जेक्टिव अप्रोच होता है जिसमें सुप्रीमम ही निकाल लिया जाता है और दूसरा एक अब्जेक्टिव अप्रोच जिसमें हम लोग सिर्फ ये देखेंगे कि जो सुप्रीमम ओवर दोमेंडी मॉड FNX माइनस FX जो है वो जीरो पे जाता है या नहीं जाता है अब यहाँ पे FNX क्या है FX क्या है एक एक चीज जो आपने ओल्रेडी इस चैनल पे डाले गए डिटेल्ड कोर्स में बढ़ रखा है उसी को नए सिक्वेंस जो हम लेकर के आए हैं उसमें देखने की एक अच्छी कोशिश जो है वो करेंगे तो लेते हैं सबसे पहला सवाल यहाँ पर आप देखिए इस सवाल में क्या है और क्या खासियत है यहाँ पर जो सबसे पहला सिक्वेंस हमने लिया है यह सिक्वेंस है कॉस की पावर 2N πाई x दिस इस योर FNX यह आपका FNX है मैं दूसरे पेज पे इसको लिखना चाहूंगा जो आपका FNX है वो क्या है FNX यह निश्चित तोर पे यहाँ पर हमने जो लिया है FNX वो है कॉस ठीक है कॉस की पावर 2N कॉस की पावर 2N πाई x ठीक है अब सबसे पहली जो बात होती है क्या यह पॉइंट वाइस कनवर्जेंट है ठीक है और यहाँ पे किस डोमेन पे हम लोग बात कर रहे है तो ON R ठीक है अब जैसे देखिए पॉइंट वाइस कनवर्जेंट का मतलब यह है कि R से एक एक पॉइंट लेके FN में रखते जाएए और वहाँ से सिक्वेंस ओफ रियल नंबर बनेगा और सारे के सारे सिक्वेंस अगर कनवर्जेंट होंगे तब आप बोलेंगे कि यह सिक्वेंस पॉइंट वाइस कनवर्जेंट है लेकिन जो तरीका होता है वो तो बहुत थोड़ा लेंदी तरीका होगा एक एक point को इसमें रखना और उसके बाद करना मुश्किल होगा तो point wise convergence कब कह देते हैं जब limit n tends to infinity fn x ये finitely exist कर जाता है और limit n tends to infinity fn x करने पे जो आपको मिलता है fx इस fx को हम लोग क्या बोलते हैं limit point function और अगर limit point function exists finitely तो हम लोग ये कह देते हैं कि ये जो है point wise convergent है तो अब यहाँ पर देखना होगा कि ये जो है limit n tends to infinity cos की power to n और यहाँ पे जो pi x है ये क्या होने वाला है यहाँ पर ये देखना बड़ा interesting बचपन से ही याद है कि अगर cos का odd multiple होगा तो वो minus 1 होगा ठेक है integer की बात कर रहा हूँ और cos का अगर even multiple of pi होगा तो plus 1 होगा ठेक है तो अब यहाँ पे देखिए जैसे cos pi x cos 2 cos x के जगर पर अगर 1 रख देते हैं तो cos pi minus 1 x के जगर 2 रख देते हैं तो cos 2 pi 1 इस तरीके की scene बनेगी लेकिन यहाँ पे power में क्या है 2n 2n कहने का मतलब power में क्या है even है तो हम लोग क्या देखते हैं कि अगर हम लोग x कोई भी integer ले लेते हैं तो जो integral multiple of pi है उसके लिए जो cos का value है वो या तो plus 1 होगा या minus 1 होगा लेकिन power में जो 2n है तो minus 1 का power भी अगर 2n है तो वो 1 है न होगा तो x belongs to z के लिए ये आगए आपका 1 और जब आपका x z से belong नहीं करता है तो उस case में क्या होता है तो cos का जो maximum और minimum value है ठीक है वो हम जानते है कि cos का जो range है वो minus 1 से plus 1 के बीच होता है और minus 1 और plus 1 तो integral multiple of pi पे ही मिलता है तो अगर x z के अंदर belong नहीं किया तो जो cos का value होगा वो क्या होगा less than 1 जैसे उदाहरन के लिए 1 by 2 हो जाएगा और अगर less than 1 का power 2n है ठीक है जैसे 1 by 2 ये उदाहरन के तोर पे 1 by 2 लिए अब जैसे 1 by 2 का power 2n है ठीक है तो ये 0 पे चला जाएगा जब आपका n कहां पे जाएगा infinity पे तो ये कहां पे चला जाएगा 0 पे चला जाएगा तो अगर less than 1 जैसे 1 by 2 का power 2n as n tends to infinity तो वो 0 पे और ये देखता हुआ नजर आ रहा है जैसे अगर n बराबर 1 ले लेंगे तो ये हो जाएगा आपका 1 by 2 का power 2 यानि कि 1 by 4 ठीक है और n बराबर अगर हम माली जैसे 2 ले लेते हैं तो ये हो जाएगा 1 by 2 का power 4 तो देखिए denominator बढ़ रहा है यानि कि ये 0 की और भाग रहा है तो यहाँ पे जब x, z के अंदर से नहीं है इसका मतलब जो cos है वो less than 1 है और उसका power अगर 2n है और n अगर infinity पे जाएगा तो ये कहाँ पे चला जाएगा 0 पे ठीक है तो आपको ये जो मिला न इसको हम लोग बोलते हैं piecewise function क्योंकि दो टुक्रे में मिला है ठीक है और यहाँ पर uniform convergence जो chapter है उसकी भाषा में इसको बोलते हैं f of x यानि कि limit point function जो कि यहाँ पे क्या कर गया exist कर गया और अगर limit point function exist कर गया finitely इसका मतलब ये जो आपका function है ये क्या है आपका pointwise convergent है pointwise convergent है तो ये बात बिल्कुल सही है ठीक है तो option A बिल्कुल सही है हम अपने detailed course में इस function का uniform convergence भी discuss किये हैं एक theorem है कि limit point function जब discontinuous होगा तो sequence of function क्या होगा अगर आपके अंदर ये curiosity है तो इसी channel का जो playlist है उसमें पूरा detail में 100 से भी जैदा घंटे का lecture हमने डाला हुआ है उसको जरूर देख लीजिए ठीक है अब हम बात करते है the sequence sine nx अब देखिए दूसरा option B के लिए जो हमने sequence लिया है क्या लिया है sine nx divided by under root n तो चलिए अब अपन जो है option B पे खिलते हैं option B में जो आपका fnx है ये fnx हमने लिया है sine nx divided by under root n ठीक है और इसके uniform convergence के बारे में पूछा गया है और कहां पे पूछा गया है तो 0 से πाई के उपर पूछा गया है तो सबसे पहला जो काम आप करोगे वो काम क्या होगा कि आप देखोगे कि fx exist करता है कि नहीं limit n tends to infinity fnx आप निकालोगे तो limit n tends to infinity यहाँ पर जो है sine nx nx सोरी यह पाई नहीं था nx यहाँ पर जो है यह आप का जाएगा sine nx divided by under root n और यहाँ पर 0 से πाई के बीच आपको पूरा का पूरा खेल खेलना है तो आप जानते हो कि यहाँ पर 0 से πाई के बीच अगर हम sine को देखना चाहें sine को अगर हम 0 से πाई के बीच देखना चाहें 0 से πाई के बीच तो यह निश्चित तोर पर 0 से 1 के बीच ही आएगा ठीक है यानि कि उपर में 0 से 1 के बीच कुछ भी रहे और यहाँ पे अगर n infinity पे चला जाएगा तो उस case में यह कहां को अप्रोच करेगा 0 को अप्रोच करेगा तो आपको यह जो 0 मिला है यही क्या है fx इस sequence के लिए क्या है limit point function है मतलब इस sequence के लिए जो limit point function मिला वो क्या मिला आपको 0 यानि कि यह point wise convergent तो हो गया ठेक है और इसका limit point function क्या मिला 0 अब अगर आपको uniform convergence के बारे में discuss करना है देखिए हम सब जानते हैं कि अगर limit point function exist कर गया यानि कि point wise convergent है तब हम आगे यह check कर सकते हैं कि वो uniform convergent है या नहीं है अगर point wise convergent नहीं होगा तो uniform convergent होने का कोई सवाल ही नहीं है लेकिन अगर point wise convergent है तो uniform convergent हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है यानि कि अभी check करना शेश है uniform convergence के लिए हम लोग क्या करते हैं जो हमारा domain है जिसे supremum निकालेंगे कहां से कहां पे जीरो से पाई पे mod fnx आपका क्या है sin nx divided by under root n और f of x क्या है जीरो तो यहां पे देखिए जो हमने काम किया है वो क्या किया है यह आपका fnx है और यह आपका क्या है f of x तो supremum over the domain domain आपका क्या है 0 से पाई mod fnx है और अगर यह 0 पे नहीं गया तो uc confirm नहीं है ठीक है अब जो subjective approach है उसमें लोग क्या करते हैं कि इसका supremum निकालते हैं domain के उपर अब उसके लिए maxima minima critical point second derivative test या sinus kim वाला test यह सब यूज करते हैं लोग लेकिन जो objective approach है वो यह कहता है कि आपको इसके supremum से मतलब नहीं है आपको मतलब है कि इसका जो supremum है वह 0 पे जाता है या फिर नहीं जाता है अगर 0 पे चला गया तो uniformly convergent हो जाएगा और अगर यह 0 पे नहीं गया तो उस case में यह uniformly convergent नहीं होगा ठीक है तो हमें अब इसका supremum in actual नहीं निकालना है हमें main काम करना है वो यह देखना है कि mod fnx minus fx 0 पे जाता है या नहीं जाता है कई बार जो 0 है वही इसका supremum होता है कई बार 0 के अलावा इसका supremum हो सकता है ठीक है कई बार मतलब ऐसा भी दिख सकता है कि इसका सुप्रीमिम जीरो पे नहीं जा रहा है किसी और पॉइंट पे जा रहा है लेकिन जिस पॉइंट पे जा रहा है वो किसी particular sequence के लिए हो सकता है ठीक है अब ज्यदा इसको नहीं बोलते हैं बस इतना कहना चाहते हैं कि हमें यह देखना है कि supremum over the domain D mod fn x minus fx 0 पे जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है ठेक है लेकिन यहां पे जो है यह चीजे असानी से दिख जा रहा है कि यह चला जाएगा निश्चे तोर पे जब हम इसके बारे में देखते हैं तो यह less than or equal to 1 by under root n तो हो ही जाएगा क्योंकि sin nx का maximum value क्या होगा 1 और यह कहां पे चला जाएगा 0 पे as n tends to infinity ठेक है तो यहां पे supremum over this domain mod fn x minus f of x जो है यह निश्चे तोर पे 0 पे जाता हुआ प्रतीत हो रहा है और 0 पे चला जाएगा तो यह जो है uniformly convergent हो जाएगा तीसरा जो sequence है वो है nx into e का power minus nx squared ठेक है जो त तीसरा sequence है option c के लिए जो हम लोग काम करने वाले हैं उसके लिए जो आपका fn x है यह है आपका nx into e की power minus nx squared ठेक है तो अब सबसे पहला काम यह होगा कि हम fx देखे यहां से fx कहने का मतलब है limit n tends to infinity fn x कहने का मतलब है limit n tends to infinity fn x अगर हम देखे तो यह हो जाएगा nx divided by e क power nx squared अब जब infinity इसमें डालते हैं तो देखते हैं कि यह infinity by infinity form में है और जब infinity by infinity form में कोई भी function होता है तो निश्चित तोर पे हमें lawpitals rule याद आता है और यह हो जाएगा limit n tends to infinity अब n के respect में numerator को अगर differentiate करेंगे तो x मिलेगा और x के respect n के respect में क्योंकि n tends to infinity है तो n के respect में nx squared देखने को मिलेगा इससे यह जो x है यह cancel होता हुआ नजर आएगा x जिस interval पे हम इसकी बात कर रहे हैं वो interval कौन सा है वो आप देख लीजिए वो interval है 0 से k जहां k कोई भी ऐसा number है जो greater than 0 है तो 0 से k पे हमें अब यह देखना है तो अब यहाँ पे देखिए 0 से k on 0 से k और k कोई भी number strictly greater than 0 है तो अब यहाँ से आप क्या देख रहे हो कि अगर हम इस x की बात करें तो यह तो कोई भी number है जो की greater than 0 है यह x square जो है वो भी definitely कोई number होगा जो की greater than 0 यहाँ पर n है और अगर n infinity पे जाएगा तो e का power nx square भी infinity पे जाएगा और 1 upon infinity 1 upon tends to infinity कहाँ पे चला जाएगा tends to 0 ठेक है तो यहाँ पे यह जो 0 मिला यह 0 आपको क्या मिला limit point function मिला तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो हमारा fx है यह 0 के रूप में जो मिला यह हमारा मिला limit point function अब हमें यह देखने की जरूरत है क्या यह uniform convergent है या फिर नहीं है ठेक ह यह देखने बाली बात होगी कि क्या यह uniform convergent है या नहीं है तो अपने को यहाँ पे क्या निकलना है supremum कहां से तो 0 से k पर किस function के लिए तो mod fnx क्या है nxe की power minus nx square fx क्या है 0 देखिए यह आपका fnx है यह आपका f of x है अब अगर यह 0 पे चला गया तो uc हो जाएगा अगर यह 0 पे नहीं गया ठीक है अगर यह 0 पे नहीं गया तो यह uc नहीं होगा actual में इसका supremum क्या है उससे हमें कोई मतलब नहीं होता objective problem को अगर हम discuss कर रहे है ठीक है तो अब देखिए अगर आप इसको subjective तरीके से solve करते या किसी भी book में देखेंगे कि अगर subjective approach लिया गया है तो y मानने के बाद फिर dy by dx निकाला गया है इसको 0 पूट करके यहां से critical points निकाले गया है critical points निकालने के बाद या तो sinus kim method से या second derivative method से यह बताया गया है कि वो point of maxima है कि minima है और उसके बाद फिर वो supremum निकाला गया लेकिन objective में यह सब करने की जरूबत नहीं है क्यों क्यों क् कि नहीं जाएगा अब देखे यहां पर जो है 0 से के की बात है तो अगर हम sequence लेते हैं 1 by n तो यह जो sequence है यह इस interval में well allowed है यह जो sequence है यह definitely इसमें क्या है allowed है क्यों क्योंकि 1 by n जो sequence है जैसे यह 0 है तो 1 by n का infinitely many points क्या है 0 के neighborhood में है इसी लिए यह sequence allowed है यहां पर अगर यही 1 से के की अगर बात होती तो फिर 1 by n उसके अंदर allowed नहीं होता इसी बात को बहुत detail में हमने discuss करा है कि कब किस interval पे कभी वो uniform convergence हो जाएगा किस पे नहीं होगा इसको खूब rigorously हमने अपने detailed course में करा है अब playlist चेक कर लिजिए परियतन CS यहां पर यहां पर आप देख लिजिए अब 1 by n अगर allowed हो जाएगा तो देखे होगा क्या objective में कैसे सोचते हैं 1 by n अगर allowed हो जाएगा तो यह हो जाएगा n into 1 by n और e का power minus n into 1 by n square तो n से n तो गया इससे यह गया यह हो जाएगा आपका 1 by 1 by क्या e की power 1 by e की power minus 1 by n things like this ठीक है minus n into 1 by n square yes तो यह हो जाएगा e की power minus 1 by n just a second e की power minus 1 by n यह चीज़े आ जाएगी अब अगर e की power minus 1 by n है तो इसको आप लिख सकते हो इस तरह की चीज़े अब देखो अगर n infinity पे जाएगा तो यह क्या हो जाएगा e की power 0 e की power 0 क्या होती है 1 तो यहां से हम क्या देख रहे हैं कि इस sequence के लिए जो supremum है यह कहां पे जा रहा है तो अगर one पे जा रहा है किसी भी sequence के लिए जो कि इस domain में lie करता है इसका मतलब यह confirm है कि यह 0 पे जाएगा e या तो one पे जाएगा या फिर कोई इसके बीच कोई ऐसा point exist कर जाए जिससे की one से भी greater value पे जाए ठीक है तो यहां से ऐसा नहीं है कि इसका supremum one है नहीं बलकि यह one आकर के यह बात साबित कर दिया कि supremum 0 पे जाने वाला नहीं है और supremum अगर 0 पे जाने वाला नहीं है इसका मतलब यह जो है uniform convergent नहीं है इसका मतलब यह जो है uniform convergent नहीं है अगर आप इस sequence का जो हमने detailed वाला method बोला था यह वाला के dy by dx निकालो यह निकालो वो निकालो तो critical point जो आपको मिलेगा वो मिलेगा x by under root 2 and ठेक है और इस critical point पे जब आप इसका maximum value देखना चाहेंगे तो वो infinity पे चला जाता है supremum जो है यह unbounded above function है in actual लेकिन इसके supremum से हमें क्या लेना देना हमें लेना देना है कि इसका supremum 0 पे जाता है कि नहीं जाता है तो अगर कोई भी एक ऐसा sequence आपको मिल गया जिस sequence पे यह जो supremum है वो 0 पे नहीं जाता है तभी हम तपाक से बोल देंगे कि भाई यह uniform convergent नहीं है ठेक है तो option c में क्या कहा जा रहा था the sequence this is not uniformly convergent है ना यहाँ पे not लिखा हुआ यानि की बात ये भी सही है ठेक है अब देखिए चोथा जो आपका question है उसमें है the sequence fnx जो है वो है x की power n-1 into 1-x is not uniformly convergent on 0 से 1 ठेक है not uniformly convergent on 0 से 1 तो अब देखिए यहाँ पे जो है वो subjective method वाला जो चीज है उसको भी मैं यहाँ पे एक option में ले करके आया और इसलिए मैंने आपको यह बोला था कि यह जो आपका वीडियो है इसमें लगबग हर तरह की जो बाते है उसको हम यहाँ पे discuss कर द infinity fn x करते थे तो limit n tends to infinity यह आपका रहा fn x और यह definitely 0 हो जाएगा पुछिए कैसे तो कारण यह है कि अगर आप x बराबर मान लिजे 0 रखते हैं तो x का power n-1 तो x बराबर 0 रख दीजेगा तो इसके 0 होने के कारण यह ले लिजे 0 हो जाएगा ठेक है और अगर आप 0 नहीं र infinity पे जाएगा तो 1 by 4 जो कि 1 से छोटा है तो यह obviously 0 पे चला जाएगा इसलिए इसका जो limit point function है वो 0 हो गया तो यहाँ पे यह जो fx है इसके जगह पे देखिएगा 0 यूज किया गया है यह आपका fn x है ठेक है अब mod fn x minus fx निकाला गया जो कि वही x का power n-1 into 1-x आएगा अ अब यहाँ पे जो है अगर आप कोई sequence सोचना चाहते हैं 0 से 1 के बीच 1 by n बगेरा भी रखना चाहते हैं तो यह जो है आपको कोई भी counter example ले करके नहीं देता है तो यहाँ पे आप क्या करोगे एक simple analysis के थुरू यह दिखा सकते हो कि यह supremum over the domain d mod fn x minus f of x 0 पे जाता है या फ approach के हिसाब से इस function को मालेंगे y और फिर maxima minima लगाएंगे dy by dx है dy by dx निकाल लेया dy by dx को 0 put करेंगे तो इसको 0 put करने के बाद x परावर n minus 1 divided by n मिल गए आपको फिर आप क्या करोगे d2y by dx2 निकालोगे तो यह less than 0 आ रहा है इसका मतलब यह जो आपका point आया था n minus 1 by n यह जो point है यह point आपका क्या है point of maxima और point of maxima की सहयता से आप क्या करोगे supremum निकालोगे है की नहीं point of maxima की सहयता से आप क्या करोगे इस point को रख दोगे fx में तो इस point को जब आप fx में रखते हो तो यहाँ पे जो supreme है इस finite interval पे वो कुछ और नहीं बल्कि जो maxima है वही हो जाएगी तो यहाँ पे manipulate करने पे यह जो चीज़े है 1 by n into 1 minus 1 by n की power n minus 1 आ जाता है इसको हम 1 by n को तो as it is लिखेंगे 1 minus 1 by n की power n ऐसे ही रहेगी अब minus 1 है तो यह चीज़े हो जाएंगी अब limit n test to infinity करने पे यह आपका 1 आएगा यह आपका 1 by e आ जाएगा क्योंकि e की power minus 1 हो जाएगी यहाँ पे minus sign है तो 1 by e आ जाएगा और 1 by n कहाँ पे चला जाएगा 0 पे तो इसलिए यहाँ से जो है यह बात बिल्कुल clear हो जाएगी कि यह जो function है वो uniformly convergent हो जाएगा ठेक है अब लेकिन यहाँ पे यह लिखा हुआ था कि यह uniformly convergent नहीं है जबकि हमने देखा कि यह uniformly convergent है इसका मतलब option D जो है वो गलत है तो जो सही answer है वो क्या है वो है A, B, C मैं आपको यह बता दूँ real analysis complete किया जा चुका है playlist में अब जैसे देखें यहाँ पे 0 से pi की बात है या 0 से k की बात है या 0 से 1 की बात है अब इसी में interval change हो जाएगा तो answer change हो जाएगा तो rigorous discussion जो है एक ही question पे 10-10-20-20 interval को हमने discuss किया है और वो जो discussion है वो प्रियतन CSIRNet का जो real analysis का complete course है YouTube पे उसमें available है आप एक बार playlist चेक किजिए thumbnail देखके आप definitely अच्छे से revise कर लीजिए everything will be clear है objective approach को अच्छे से समझेए subjective approach को अच्छे से समझेए और आपको अगर लगता है कि किसी particular topic पे एक video ले करके आया जाए जिस video से जो basic concept है जो subjective approach है objective approach है वो चीज़े एकदम clear हो तो निश्ची तोर में तोर पे जो comment section है उसमें आपका स्वागत है ठीक है playlist चेक किजिए और मिलते हैं next session में ठीक है तब तक के लिए all the best for your upcoming exam thank you very much